Hello friends, good morning to all of you and welcome back to our YouTube channel Prayagpoint. दोस्तों, इस video me हम लोग बात करने वाले हैं प्रोफेसर राजेंद्र सिंह rajjubhaiya विश्वविद्यालय में जो भी छात्र छात्राएँ हैं और जिनके रिज़ल्ट आ चुके हैं या जिनके रिज़ल्ट नहीं आए हुए हैं अभी तक और उनके रिज़ल्ट में बैक लगा हुआ है, या फिर हम लोग डिस्कस करेंगे कि बैक एग्ज़ामिनेशन और बैक पेपर कैसे और कब कहाँ फिल करना है, उसके बारे में हम लोग इस video में पूरा कंप्लीट जानकारी लेंगे। तो प्लीज़ video में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। I hope कि आपका डाउट इसको लेकर के क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि जब इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे और यहाँ पर सबसे पहले आपको जो है कि इस तरह से कुछ आइकॉन देखेंगे और इनमें से आपको ये जो एग्जामिनेशन वाला कॉर्नर है इस पे क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो हम लोग यहाँ से जो है कि क्लिक करते हैं। अगर इसमें देखिए कि कई सारे एडमिट कार्ड भी यहाँ पे जारी होते हैं, इनके जो एडमिट कार्ड ये लोग जारी करते हैं वो भी यहाँ पे जारी हो जाते हैं। और इसके बाद में हम लोग यहाँ पर कुछ अपडेट देखेंगे, कुछ नोटिस यहाँ पर दी हुई है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो नोटिस है यहाँ पर एडमिट कार्ड के लिए है, एक्स स्टूडेंट के लिए है, प्राइवेट स्टूडेंट जो हैं उनके लिए है, और दूसरी चीज़ यहाँ पर बैक स्टूडेंट के लिए है। तो ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बैक स्टूडेंट के लिए। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, पहले ध्यान से बातों को समझ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर इनके जो एजुकेशन पॉलिसी है उसमें जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उनके भी बच्चे हैं, यानी कि उनके एडमिशन भी हैं, और जो Annual एग्ज़ाम जिनके अभी कुछ बच्चों के हो रहे हैं तो उनके भी हैं, और कुछ बच्चों के ऐसे ही सेमेस्टर वाइज एग्ज़ाम हो रहे हैं। जैसे कि आ, मैं अभी इसके पहले बता रहा था ऑड सेमेस्टर के एग्जामिनेशन है कुछ के हो रहे हैं, इवन सेमेस्टर के एग्जामिनेशन हो रहे हैं, तो इनके भी बच्चे हैं जो कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू नहीं आते हैं। ठीक है, तो सबके लिए यहाँ पर क्या करना है, जो भी है आपका उसके अकॉर्डिंग आपको ध्यान देना है। ठीक है, तीनों को लेकर के मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। देखिए, जैसे कि अभी कुछ रिजल्ट आएंगे, जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि लिखा हुआ है back click for back form annual examination 2023-24, यानी कि जैसे मान लीजिए कि आपका इसके पहले सेकेंड ईयर का रिज़ल्ट आया हुआ था और उसमें आपका किसी पेपर में बैक लगा है पिछले साल में, ठीक है, तो जो उसका 2023-24 में अगर आपका थर्ड ईयर का एग्ज़ाम होने हैं तो इस वाले का जो सेकेंड ईयर में आपका बैक पेपर लगा था उसका फॉर्म भर सकते हैं, जो कि 2023-24 में आपका एग्ज़ाम करवा लिया जाएगा। तो ये Annual के एग्ज़ामिनेशन के लिए हैं, जिनके कोर्सेज में Annual एग्जामिनेशन होता है, यानी कि वार्षिक परीक्षाएं होती हैं, सेमेस्टर वाइज नहीं होता है, ये उनके लिए है। ठीक है, दूसरी चीज़ आपको यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए दूसरा जो यहाँ पे फॉर्म है click back examination form odd semester का, ये ऑड सेमेस्टर के लिए है, यानी कि जैसे आपका फर्स्ट सेमेस्टर हो गया, थर्ड सेमेस्टर हो गया, उसके बाद में फिफ्थ सेमेस्टर हो गया, सेवेंथ सेमेस्टर, नाइन्थ सेमेस्टर, तो ये ऑड सेमेस्टर के लिए है, यानी कि आपका विषम सेमेस्टर जो है उनके लिए है। तो इनमें से विषम सेमेस्टर की जो तेईस चौबीस की परीक्षाएँ होने वाली हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू, अगर उनमें आपका किसी भी एग्ज़ामिनेशन में किसी भी पेपर में बैक लगा है तो आप देख के भर सकते हैं उसको कि आपके वो 2023 और 24 में एग्ज़ामिनेशन करवा लिए जाएंगे ऑड सेमेस्टर के लिए, वो भी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, मैं इसको एक बार हटाता हूँ, यहाँ पे न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। ये तो I hope कि ये चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं। उसके बाद में जो है नीचे यहाँ पे आप लोग देखेंगे click for back examination form odd semester 2023 and 24। यहाँ पे न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू जो एडमिशन हुए उनके लिए, और यहाँ पर ऑड सेमेस्टर के जो जिनमें न्यू एजुकेशन पॉलिसी नहीं लागू होती है तो उनके लिए, ये भी ऑड सेमेस्टर का ही है, लेकिन ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू जिनके एडमिशन नहीं हुए थे, यानी कि उसके पहले के जो एडमिशन है उनके लिए है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। अगर आप इनमें से किसी के अंतर्गत आते हैं और आपके एग्ज़ामिनेशन में बैक लगा हुआ था तो आप यहाँ से फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये I hope कि आप सभी आप इसमें फॉर्म भरेंगे, आपका जो भी फीस होगा, जितने भी पेपर में आपका बैक लगे होगा उसके अकॉर्डिंग फ़ीस यहाँ पर लगती है। तो अगर एक पेपर में आपका है तो एक पेपर के अकॉर्डिंग आपकी फ़ीस जितनी भी है वो लगेगी, और दो पेपर है तो उसकी भी फ़ीस लगेगी, यानी दोनों पेपर की फ़ीस लगेगी। आप बैक फॉर्म सबमिट करेंगे तो जब एग्ज़ामिनेशन करवाए जाएंगे, मान लीजिए Annual एग्जामिनेशन होंगे तो आपका Annual वाला बैक हो जाएगा, पेपर उसका हो जाएगा। और सेमेस्टर न्यू एजुकेशन पॉलिसी के जब एग्ज़ाम होंगे तो ये वाले एग्ज़ामिनेशन आपके उनके साथ करवा लिए जाएंगे, और ये वाले जब एग्ज़ाम होंगे और सेमेस्टर के तो ये एग्ज़ाम भी बैक पेपर के उन्हीं के साथ में करवा लिए जाएंगे, ठीक है। I hope कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। सो जो भी स्टूडेंट हैं जिनके रिजल्ट में बैक लगा हुआ है वो लोगों से अनुरोध है कि वो फॉर्म फिल कर सकते हैं। हाँ, हालांकि ध्यान दीजिएगा, कुछ बच्चे जैसे कि पूछ रहे थे हमारा इवन सेमेस्टर में बैक लगा हुआ है, तो आप लोगों को इसमें नहीं फिल करना है जो इवन सेमेस्टर वाले हैं, यानी कि second semester, fourth semester, six semester, eight semester, जो इनके एग्ज़ामिनेशन है उनके लिए अलग से बैक फॉर्म आएगा जब इवन सेमेस्टर के एग्ज़ामिनेशन होने वाले होंगे तब, ठीक है। तो I hope कि ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी। दूसरी चीज़, जो बच्चे एक्स स्टूडेंट के लिए फॉर्म पूछ रहे थे, जो भी एग्ज़ामिनेशन होने हैं Annual एग्जामिनेशन, तो उनके भी फॉर्म यहाँ पर B A, B S C, B com के लिए फिल हो रहे हैं एक्स स्टूडेंट के लिए 2023-24 में एग्ज़ाम जिनके होने हैं, ठीक है, उनके लिए यहाँ पर हो रहे हैं, तो आप लोग भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं, चाहे वो एक्स स्टूडेंट और सेमेस्टर के हों या एक्स स्टूडेंट जो भी हों, दो हज़ार तेईस चौबीस के, उनके एग्ज़ामिनेशन यहाँ पर हो रहे हैं, ठीक है, यानी कि फॉर्म फिल हो रहे हैं। कुछ बच्चे कमेंट्स कर रहे थे एक स्टूडेंट के लिए, तो उनके भी फॉर्म ऑनलाइन हो रहे हैं, आप यहाँ से फिल कर सकते हैं, ठीक है। सो आई होप कि आप सभी लोगों को ये जो है कि बातें समझ में आ गई होंगी। इस video में दोस्तों इतना ही आप सभी लोगों को बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।